जब भी लोग छुट्टियों पर जाते हैं तो बाय रोड जाने का प्रोग्राम बनाते हैं, रोड ट्रिप करना चाहते हैं, लेकिन दिल्ली से कश्मीर जाना अब तक एक बड़ी चुनौती है। लंबा थकान भरा सफ़र करना पड़ता है, करीब 16 से 17 घंटे का ड्राइव करना पड़ता है, उसके बाद ही आप बाय रोड कश्मीर तक जा सकते हैं। लेकिन अब जिस तरह से कश्मीर और दिल्ली की दूरी को कम करने का प्रयास हो रहा है, उसकी निशानी है यहाँ पर दिल्ली कटरा एक्सप्रेसवे, जिसका काम लगातार जारी है। आप देखिए, मैं इस वक्त पंजाब के सुल्तानपुर लोधी के पास मौजूद हूं और यहां पर आप देखिए ये पूरा एक्सप्रेसवे जो है इसका काम लगातार चल रहा है। ज़मीन एक्वायर की गई है और लगातार एक्सप्रेसवे को बनाया जा रहा है। करीब 620 किलोमीटर लंबा ये एक्सप्रेसवे होगा जो कि दिल्ली को कटरा से जोड़ेगा। दिल्ली से अमृतसर की भी कनेक्टिविटी रखी जाएगी, यहाँ तक कि दिल्ली से चंडीगढ़ को भी आसानी से पहुंचा जा सकता है, उसकी भी कनेक्टिविटी रखी जाएगी। दिल्ली से चंडीगढ़ दो घंटे में पहुंचने की बात की जा रही है, जबकि दिल्ली से कटरा तक पहुंचने में आठ घंटे का वक्त लगेगा, ये दावा किया जा रहा है। और अगर आपने दिल्ली से अमृतसर आना है तो सिर्फ चार घंटे इस एक्सप्रेसवे से लगेंगे, ये बताया जा रहा है। झज्जर के पास से ये एक्सप्रेसवे शुरू होगा और आगे कटरा अमृतसर तक इस एक्सप्रेसवे की कनेक्टिविटी रखी जाएगी। तो ऐसे में वो लोग खास तौर पे दिल्ली के रहने वाले जो रोड ट्रिप करने के शौकीन रहते हैं, अपने वीकेंड पे चाहते हैं कि किसी हिल स्टेशन पर वो होकर आएँ और दो दिन के अंदर ही वापस आ जाएं, उनके लिए ये एक्सप्रेसवे काफ़ी बड़ा वरदान बनने वाला है और दिल्ली से कश्मीर आना भी काफ़ी आसान हो जाएगा। अगस्त 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस दिल्ली कटरा एक्सप्रेसवे की नींव रखी थी और तब से लेकर अब तक दिन रात यहां पर काम चल रहा है और दावा किया जा रहा है कि 2024 तक ये जो एक्सप्रेसवे है वो बनकर तैयार हो जाएगा। आप देखिए, दूर दूर तक आपको दिखाई देगा कि एक्सप्रेसवे बनाने के लिए ज़मीन समतल करने का काम चल रहा है, जगह जगह पे कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है। और एक्सप्रेसवे बनने के बाद क्या फ़ायदा होगा, आप देखिए, अभी दिल्ली से अगर आप कटरा जाते हैं तो 727 किलोमीटर की यात्रा करनी पड़ती है बाय रोड, लेकिन ये घटकर 588 किलोमीटर के आसपास रह जाएगी, जबकि दिल्ली से अमृतसर की दूरी भी घटकर 405 किलोमीटर रह जाएगी। ऐसे में जब आप इस एक्सप्रेसवे पर आएंगे तो आपको काफ़ी स्मूथ यहाँ पर ट्रैफिक भी मिलेगा और जल्द से जल्द आप पहुँच पाएंगे दिल्ली से कटरा। और आगे सरकार की तैयारी है कि ये जो एक्सप्रेसवे है इसकी कश्मीर से भी कनेक्टिविटी रखी जाए और ऐसे में अगर लोग जाना चाहते हैं कश्मीर तो उनके लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी। वो दिल्ली से सीधा कश्मीर बाय रोड भी अपना रोड ट्रिप प्लान कर सकते हैं। तो भारत सरकार की एक बड़ी योजना है जिस पर काम चल रहा है और ये एक्सप्रेसवे जल्द से जल्द पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है। 2024 में ये एक्सप्रेसवे पूरा होगा, जिसके बाद आप दिल्ली से कटरा जाने के लिए बड़ी आसानी के साथ अपनी गाड़ी से सड़क यात्रा कर सकते हैं।
दिल्ली से माता वैष्णो देवी आने वाले यात्री और कश्मीर घाटी जाने वाले पर्यटकों के लिए अब दिल्ली से कटरा और कटरा से कश्मीर घाटी तक का सफ़र बेहद ही आसान होगा। जहां एक तरफ दिल्ली से कटरा तक महज 14 घंटे लगते थे, अब महज ये पूरा सफ़र जो है 6 घंटे में ही तय किया जाएगा। ये बात हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अब दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेस हाईवे का काम अंतिम चरण पर है। इस समय मैं मौजूद हूँ उसी लिंक रोड पर जहां पर इसका काम जो है, कंस्ट्रक्शन जो है वो चल रही है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका शिलान्यास 2022 में किया था और उम्मीद जताई जा रही है कि 2024 तक ये एक्सप्रेस हाईवे जो है आम जनता के लिए खोल दिया जाएगा। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर जो मजदूर है वो यहाँ पर काम कर रहे हैं और लगातार जो काम का प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ कर दिया गया है। जो इस पूरे कंस्ट्रक्शन, इस पूरे लिंक रोड की अगर बात की जाए, उम्मीद जताई जा रही है कि 2024 तक आम जनता के लिए ये एक्सप्रेस हाईवे जो है वो खोल दिया जाएगा। दिल्ली से कटरा और श्रीनगर जाने वाले यात्री जहां एक तरफ 14 घंटे, 14 से 15 घंटे लगते थे कटरा और कश्मीर घाटी जाने के लिए, अब महज 6 घंटे का सफ़र जो है यात्री तय कर पाएंगे दिल्ली से कटरा तक का। वहीं अगर इस एक्सप्रेस हाईवे की बात की जाए, ये दिल्ली से होते हुए हरियाणा, हरियाणा से होते हुए पंजाब के डेरा बाबा नानक से होते हुए जम्मू में प्रवेश ये एक्सप्रेस हाईवे करेगा। उसके बाद जो माता वैष्णो देवी के यात्री दिल्ली से आते थे उनके लिए सफ़र जो है वो बेहद ही काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट वाला रहेगा, क्योंकि मैं छः घंटे के अंदर दिल्ली से अब कटरा जो है वो लोग आ पाएंगे। और तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इसका कंस्ट्रक्शन जो है वो चल रहा है। जिस जगह मैं मौजूद हूँ ये वो लिंक रोड है, ये वो एक्सप्रेस हाईवे है जो फोर वे बनाया जा रहा है और इसका काम जो है वो अंतिम चरण पर है। उम्मीद जताई जा रही है कि इस इस पूरे निर्माण में, इस पूरे इस इस एक्सप्रेस हाईवे को बनाने में पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए जो है वो लगे हैं। और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की माने तो अगले साल 2024 तक इसका काम जो है वो पूरा हो जाएगा। तो कुल मिला के लोग इस एक्सप्रेस हाईवे से काफ़ी ज़्यादा खुश हैं और सफ़र जो है, जो 14 घंटे 15 घंटे का सफ़र था, वो महज अब 6 घंटे में ही पूरा कर दिया जाएगा। और ख़ास तौर पे कश्मीर जाने वाले यात्री जो पर्यटक कश्मीर घाटी घूमने जाते हैं या फिर बाबा बर्फानी की यात्रा करने के लिए जाते हैं, उनके लिए ये सफ़र जो है वो काफ़ी ज़्यादा रोमांचक रहने वाला है। वहीं जम्मू, दिल्ली से जम्मू जो यात्री यहाँ पर आते हैं माता वैष्णो देवी की यात्रा के लिए, उनको महज अब छः घंटे का ही सफ़र तय करना पड़ेगा ताकि कटरा पहुंचकर माता वैष्णो देवी के दरबार जाकर माता के दर्शन कर सकेंगे।